Matric result को लेकर के इंतजार करने वाले सभी छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खबर, अब जल्द ही उनका इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि उत्तर पुस्तिका मूल्यांकन से संबंधित न्यूज़ यहां पर आ चुका है। मैट्रिक का रिजल्ट अभी तक इसलिए जारी नहीं किया गया क्योंकि उत्तर पुस्तिका का जो है मूल्यांकन कार्य पूरा नहीं हुआ था। अब जो है कि यहाँ पर देख सकते हैं जो न्यूज़ है, उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पाँच से, यानी जो मैट्रिक की कॉपी की जांच बची हुई है उनका मूल्यांकन पाँच मई से किया जाएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, Whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि वहां पर भी आपको पेपर का कटिंग मिलता रहे। तो यह न्यूज़ हिंदुस्तान पेपर में छपा है, देख सकते हैं। इस न्यूज़ को भी विस्तार पूर्वक जानेंगे। पहले आज का जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उनको जान लेते हैं, उसके बाद इस न्यूज़ को हम विस्तार पूर्वक बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार के जो है पांच जिले रेड जोन में है, मुंगेर, पटना, रोहतास, बक्सर, गया। ऑरेंज जोन में बीस जिले हैं, आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं। और ग्रीन जोन में है तेरह जिले, यहाँ पर देख सकते हैं। तो देखिए जिस जहाँ पर सबसे ज़्यादा मामला पाए गए हैं उनको रेड जोन में रखा गया है, और जहाँ पर कम मामले पाए गए हैं उनको ऑरेंज जोन में रखा गया है, और जहाँ पर कोई भी मामला नहीं पाया गया है और वहाँ पर उनको जो है ग्रीन जोन में रखा गया है। तो चलिए बताते हैं कि जोन के अनुसार चार मई से क्या छूटें मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रीन जोन में क्या सब छूट मिलेगी। अब देखिए ग्रीन जोन में बसों के संचालन में छूट, लेकिन एक बस में पचास प्रतिशत यात्री को ही बैठने की अनुमति। सभी तरह के गतिविधि को अनुमति, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी, सार्वजनिक आयोजन की अनुमति जरूरी और सीमित लोग शामिल होंगे। तो ये सब छूट मिलेगा ग्रीन जोन में। वहीं ऑरेंज जोन में टैक्सी और कैब के संचालन की अनुमति, एक ड्राइवर के साथ एक पैसेंजर ही रहेगा। जिले के अंदर आवाजाही होगी, चार पहिया वाहन में केवल दो यात्री सफर कर सकते हैं। वहीं रेड जोन में आप देख सकते हैं कि क्या सब छूट मिलेगी। तो सभी उद्योग कंस्ट्रक्शन कार्यों की अनुमति रहेगी, मनरेगा, फूड प्रोसेसिंग यूनिट, ईट भट्टे चालू रहेंगे। रेस्ट आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को रोक करके आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Bihar board ने जो है कि एस टी टी परीक्षा का आंसर की जारी कर दिया है और एक मई से लेकर के और चार मई तक उपलब्ध रहेंगे ये इस वेबसाइट पर। जो भी छात्र को लगता है कि Bihar board ने जो आंसर की जारी किया है उसमें कोई त्रुटि है तो वे जो है कि अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। अब चलिए कॉपी मूल्यांकन से संबंधित न्यूज़ को जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पाँच से, उत्तर पुस्तिका का जो मूल्यांकन है पाँच मई से किया जाएगा।
तो यहाँ पर देख सकते हैं कि उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 5 मई से शुरू कराने के निर्देश दिए हैं। शैक्षणिक सत्र को नियमित करने के उद्देश्य से यह फैसला लिया गया है। तो ये काफ़ी बड़ी खबर है और रिजल्ट जो है 12 मई को जारी किया जाएगा, जैसा कि हमने पिछले न्यूज़ में भी दिखाया था।